ध्येय krishna है, भले ही अभी वो परफेक्ट नहीं है। जैसे prabhupad जी बताते हैं, पकाम और कच्चा आम। पकाम जो है वो फाइनल है ना, इसीलिए हम लोग आम खरीदते कि पका आम, पेड़ लगाते हैं तो क्या पका आम होना चाहिए हमको। लेकिन कच्चा आम जो है वो भविष्य में पका हो जाएगा। तो हमें धैर्य रखना चाहिए कि एक महीना, दो महीना, चार महीना, छः महीना, एक साल, दो साल भक्ति में आए हुए हैं, लेकिन आप अगर भक्ति के नियम को दृढ़तापूर्वक पालन करते रहेंगे तो जो आप कच्चा आम है एक दिन पके हो जाएंगे। लेकिन वो दृढ़ता नहीं हो पाती है क्योंकि हम गुणों में रहते हैं। कौन से गुण? तो भगवान ने बताया प्रकृति के तीन गुण हैं। इससे पहले भगवान ने सातवें अध्याय में बताया था कि देवी ऐशा गुणमयी मम माया दुरतया। ये जो सातवां अध्याय है वो शुरुआत है, क्या भक-, भक्ति का शुरुआत है, सातवां, सात से बारह। तो सातवें में भगवान ने बता दिया था कि प्रकृति के तीन गुणों को पार करना मुश्किल है, परंतु मामे वे प्रपद्यन्ते, जो मेरा शरण लेता है, भगवान krishna का शरण लेता है, वो आसानी से प्रकृति के दी-, तीनों गुणों को पार कर जाता है। तो अभी हम प्रकृति के तीन गुणों में फंसे हुए हैं। ये गुणों का नाम है, सबसे खराब गुण है तमोगुण। तमोगुण मतलब क्या?
आलस्य, आलस्य, प्रमाद,
हाँ हाँ हाँ
अहंकार,
हाँ, वो उसमें आएगा निद्रा। याद रखने का P A N, P A N, पान। पान मतलब क्या? तामसिक होता है ना।
हम्म।
पी ए एन, पी मतलब प्रमाद, ए मतलब आलस्य, एन मतलब निद्रा। ऐसे याद रखते हैं हम। मतलब हजारों चीज़ें याद करने के लिए, लेकिन आप जब भी आपको आलस्य से तमोगुण समझना है तब पी ए एन, पान, तमोगुण। तमोगुण में आदमी क्या होता है, वो एकदम वो, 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 आ, उसके अंदर कोई आ, विचार जैसा चीज़ नहीं है, जो है वैसे चलाता रहता है, वो घिसते रहता है, सोते रहता है, आलस करते रहता है, उठता है नहीं। छः से ज़्यादा जो सोता है, छः घंटा से ज़्यादा सोता है, वो समझ लेना चाहिए कि तमोगुण में है। सब मिला के चौबीस घंटे में से, चौबीस घंटे में से छः घंटे से ज़्यादा सोता है, वो सर्टिफाइड है, prabhupad जी लिखते हैं इसके अंदर, वो तमोगुणी है, छः से ज़्यादा सोते हैं। फिर होता है रजोगुण। रजोगुण में क्या होता है, आदमी आसक्त, आकांक्षाएं रहता है, एस्पिरेशंस, जो आपको सिखाया जाता है ना स्कूल में, कॉलेज में, aspirations, you you aspire, sky is the limit, कुछ भी हालत में you must win, win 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 situation चाहिए सबको। ऐसे एक सब्जेक्ट है जो अभी बीच में कुछ साल पहले ही आया है, जिसको बोलते हैं मैनेजमेंट। कुछ बीस पच्चीस साल से ही आया है मैनेजमेंट। पहले लोग थे कुछ तथाकथित कुछ ऐसे मैनेजमेंट लीडर्स है, अभी उसको, उसके बुक्स को लेके ये हमारे जो बिजनेसमैन है ना, उन्होंने स्कूल खोल दिया है, उसको बोलते हैं I B M, international business management, या, या फिर एक, एक ऐसे ही मैंने देखा एक बोर्ड, जिनीवा, जिनीवा स्कूल। क्या मतलब है जिनीवा नाम रखने का? जिनीवा स्विट्ज़रलैंड का राजधानी है, ऐसे नाम रखते हैं, इंटरनेशनल स्कूल। अभी मैं बोर्ड, बोर्ड में पढ़ रहा था कि एक स्कूल का नाम है ही hits, he cracks JEE, joint engineering admission test. आखिर इंजीनियर बनने के बाद नेक्स्ट लेवल क्या है? सड़क बनाना, ये बिल्डिंग बनाना, कितना कितना बनेगा बिल्डिंग, कितना बनेगा बिल्डिंग? वही धरती है, अब उसके अंदर फैक्ट्री बनते जा रहा है, बिल्डिंग जो है अब बिल्डिंग बनते जा रहा है। जहाँ पर अनाज उगना चाहिए अनाज नहीं उग रहा है। जो संस्कृति है ना, जो संस्कृति जिसको संस्कृति बोलते हैं, वो दो चीज़ से होता है। जहाँ पर गाय होते हैं, जहाँ पर ज़मीन होते हैं और जहाँ ब्राह्मण होते हैं। इसलिए विष्णु पुराण में श्लोक है, हम लोग रोज़ बोलते हैं, है ना, विष्णु पुराण के श्लोक रोज़ बोलते हैं आप, हाँ? नमो ब्राह्मण, जब ऑफरिंग करते हैं, भोग लगाते थे, आप रोज़ बोलते हैं नमो ब्राह्मण देवाय गो ब्राह्मण हिताय च जगत हिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। हे भगवान, आप गो, गाय और ब्राह्मण के हितैषी है, सारे जीव के हितैषी है, मैं आपको प्रणाम करता हूँ, है ना। तो जब तक इस संसार में गाय और ब्राह्मण की रक्षा नहीं होगी तब तक सभ्यता नहीं होगी। आप देखना, जो भी सभ्यता का ह्रास यानी कि सभ्यता जो खराब होते जा रहा है, वो ये दोनों चीज़ को निगलेक्ट कर दिया किया जा रहा है। किसको निगलेक्ट किया जाता है? ब्राह्मण का मतलब क्या होता है? ब्राह्मण संस्कृति। ब्राह्मण संस्कृति का मतलब ये नहीं है कि जाति से कोई ब्राह्मण। ब्राह्मण संस्कृति का मतलब है जहाँ पर स्पिरिचुअल एजुकेशन होता है, आध्यात्मिक शिक्षा जहाँ दिया जाता है, उसको बोलते हैं ब्राह्मण सभ्यता। क्योंकि ब्राह्मण जो है समाज का आम, आ, सर, सर है, prabhupad जी ऐसे समझाते हैं साधारण शब्दों में, मतलब बुद्धि सर, ये बाहु मतलब ये क्षत्रिय, एडमिनिस्ट्रेशन क्षत्रिय, पेट पालन करना है ना, खाना उगाना है ना, खाना आप उगा सकते हैं क्या? हाँ उगाते हैं ना, किसान उगाता है खाना, लेकिन आजकल मॉल उगाता है, बिग शॉपिंग मॉल्स है, उसमें से सब मिलता है आपको, जो भी चाहिए पैक फूड सब मिलता है। एक दो साल पहले मैंने एक लेक्चर रखा था, फास्ट फूड फास्ट डेथ, है ना। वास्तव में है ही ऐसा। आप जो भी मॉल से लेते हो ना, चाहे दूध लो, चाहे दही लो, चाहे मक्खन लो, चाहे कोई भी चीज़ लो, भले ही सतोगुण वाला चीज़ लो, वेजिटेरियन भी लो, वो सब जितना भी आप मॉल से लेते हैं वो सब पैक रहता है। क्योंकि पैक इसलिए रहता है कि उसके अंदर कुछ केमिकल डाले रहते हैं। मैं केमिकल का नाम नहीं बताता क्योंकि फिर मैं डिबेट हो जाऊंगा। बहुत दो तीन केमिकल होते हैं उसमें, और वो आपके स्वास्थ्य को हानि करता है। आप देखेंगे, आप देखो उदाहरण के लिए, आप मार्केट से दही खरीद लो, दही मार्केट वाला दही, और वही दही से आप दूध से दही जमाओ, नहीं जमता है। क्यों नहीं जमता है? कि उसमें जो दही को जमाने के लिए जो, जो प्रोसेस है, जो नेचुरल प्रोसेस है, प्राकृतिक प्रोसेस जो है, प्राकृतिक प्रक्रिया है, वो नहीं होते, क्योंकि उसमें केमिकल डाल के वो बैक्टीरिया मार देते हैं। ये, ये सिंपल चीज़ नहीं समझ में आता है। क्यों? क्योंकि हम गुणों में हैं। कौन से गुण में है? तमोगुण और रजोगुण में है। तमोगुण और रजोगुण में है। तमोगुण में क्या नहीं समझ में आता है? तमोगुण में ये नहीं समझ में आता है कि हम देख रहे हैं कि हम, हमारे पिता, हमारे पिता के पिता, दादा, ये सब मर रहे हैं, मर रहे हैं, मर गए सब, लेकिन हमें पता नहीं चल रहा है कि हम भी मरेंगे। हमको पता ही नहीं चलता कि हम भी मरेंगे। तो इसलिए हम कोई भविष्य में कोई योजना नहीं बना रहे हैं हमारे लिए कि हम, हमको कुछ आध्यात्मिक शिक्षा लेना चाहिए, ऐसा कभी भी ख्याल में नहीं आ रहा है, तो हम तमोगुण में हैं। समझ रहे हैं? ये, ये प्रूफ है कि हम तमोगुण में हैं। फिर बाद में है रजोगुण। रजोगुण का मतलब क्या हो गया कि ज़्यादा से ज़्यादा इच्छा, इच्छा करना, इच्छा करना, इच्छा को पूरा करना, कैसे भी पूरा करना, है ना। अभी मैंने बताया था विन विन सिचुएशन, हर व्यक्ति यही कर रहा है, इच्छा करना है, चाहे कुछ भी, अगर आपको किसी को मार देना पड़ेगा तो मार देना, लेकिन आपको जीतना है, you must win. जैसे कि स्पोर्ट्स स्टार, लोग बोलते हैं कि हम स्पोर्ट्स में क्यों नहीं जाएं, लेकिन डिवोटी से पूछो तो ये सब चीज़ जो है आप एनालाइज कर रहे हो ये सब चीज़ का कि हमें क्यों स्पोर्ट्स में नहीं जाना चाहिए, हमें क्यों मूवी नहीं देखना चाहिए, हमें क्यों आ, ये जो कृत्रिम चीज़ है जो हमको लगता है, लोग बोलते हैं कि एंजॉयमेंट, मनोरंजन कैसे होगा, है ना, लोग मनोरंजन का साधन ढूंढते हैं। तो कोई भक्त लोगों को ये कन्विंस नहीं है कि मनोरंजन के साधन है, कैसा है, पूरा भागवत मनोरंजन ही है। वास्तव में मनोरंजन है जिससे आपका आत्मा शुद्ध हो जाए। बाकी तो मनोरंजन मतलब रजोगुण है, खाली रजोगुण वो आपको प्रेरित करता है, क्या करता है उसमें आप आकांक्षाएं, इच्छाएं, एस्पिरेशंस बढ़ाते जाते हैं, जितना लालच बढ़ाते जाते हैं। लालच है, <clears throat> सब लोग बोलते हैं कि थोड़ा सा हो जाए ना, एक सीरियल था, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, है ना। और वो देख के लोगों को बहुत अच्छा लगता था। वो सब लोग अपने आप को समझते मैं वही वो, वो कैरेक्टर हूँ और मैं वही हूँ, इसलिए मुझे तो आवश्यक है देखने का, मैं देखूंगा तो मुझे प्रेरणा मिलेगी। तो यही सब है। तो इसलिए हमको ये सब रजोगुणी चीज़ों से संग करेंगे तो हमारा भी वैसे ही विचार होना चालू, चालू, चालू हो जाएगा। क्या चालू होगा विचार? सक्सेस दिखाई देगा। लेकिन सक्सेस क्या है? जब आदमी मर रहा है उसको भगवान विष्णु याद नहीं आ रहे हैं, उनको कोई अच्छे गुण नहीं पता चल रहे हैं, भले कितना बिलियनर हो गया है, है ना, सब बिलियनर है, बहुत से लोग बिलियनर है ना भारत के अंदर, विश्व के अंदर, सबके बिलियनर है, लेकिन एक सेकेंड में मृत्यु हो जाएगी। तो उस समय क्या, इतना सारा बिलियन होने के लिए आपने इतना मेहनत किया। prabhupad जी बताते कि बहुत बड़ा अपार्टमेंट बनाया, स्काई क्रैपर बिल्डिंग बनाया, है ना, अबू धाबी गए, है ना, वो कौन सा जगह है वो फेमस बिल्डिंग, वहाँ पे लगा फ़ोटो खिंचाते हैं, बुर्ज खलीफा है, एक सौ पैंसठ माले का बिल्डिंग है, वहाँ जाके फ़ोटो खिंचाते हैं और सबको फ़ोटो भेजते हैं, देखो हाँ, क्या स्टेटस बोलते हैं, डीपी, मैंने सुना डीपी बोलते हैं उसको, ये मुझे बताते हैं लोग, डीपी बोलते हैं उसको। वो फ़ोटो कुछ भी करते हैं, बर्थडे मनाते हैं, उसमें भी डीपी रखते हैं। तो ये सब जो है भक्तों के बीच में भी घुसा हुआ है, भक्तों के बीच में ज़्यादा घुसा है। वो सोचते हैं कि भाई मैं बाहर रह के वो सब नहीं कर पा रहा हूँ, अंदर रह के अब और अच्छे से कर पा रहा हूँ, जैसे कि रेस्टोरेंट में खाना, ये सब सब चल रहा है। मैंने सुना एक भक्त है अभी वो रेस्टोरेंट में सबको इनवाइट करेंगे। <laughs> तो आप समझिए कि हम कितने गुणों में बंधे हुए अभी भी, ये समझ नहीं रहे हम क्या है। तो भगवान ऐसे ये बता रहे हैं, यहाँ पर prabhupad जी जो बताते हैं कि prabhupad जी बता रहे हैं कि <clears throat> जो स-, अच्छा, सभ्यता मतलब क्या है कि सभ्यता मतलब सतोगुण का निर्माण करना। सतोगुण में क्या आता है? अच्छा, स-, पहले मैंने स-, रज-, तमोगुण बताया, रजोगुण बताया, अभी सतोगुण। सतोगुण मतलब क्या है? सतगुण, जिसमें अच्छे गुण हों। अच्छे गुण मतलब क्या होता है, उसमें अगर सतोगुण में रहेंगे तो क्या होगा, उस समय आपको ज्ञान रहेगा, नॉलेज आएगा। सतोगुण is also means Prakash, light, प्रकाश जहाँ है, जो हमें पता चले कि क्या करना चाहिए, ये करना ठीक है, ये करना ठीक नहीं है, ये मेरे लिए हित, हितकारी है, ये नहीं है, ये, ये खाने से, अ, मेरा स्वास्थ्य खराब होगा, ये करने से हानि होगी, ये सब विचार किसको आता है? जो सतोगुण में है। लेकिन सतोगुण में होने का एक ड्रॉबैक है, मतलब तीनों में ड्रॉबैक है। ड्रॉबैक बताया ना कि कमियां। तमोगुण तो पूरा खराब है, रजोगुण तमोगुण से थोड़ा अच्छा है, लेकिन सतोगुण कैसा है? सतोगुण में क्या होता है? ज्ञान होता है, और वो व्यक्ति को थोड़ा सा सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होता है। देखो मैं अच्छा हूँ ना, मैं अच्छा हूँ, ये खराब है, है कि नहीं? तो खराब है, मैं अच्छा हूँ, मैं तो अच्छा ही रहूँगा। तो ऐसे सोच के और अच्छे से अच्छे रह के, अच्छे होने के लिए क्या काम करना पड़ता है वो उसको पता है। अच्छे होने के लिए क्या करता है वो? मानव समाज का सेवा करता है। अच्छा होने के लिए मानव समाज का। लेकिन वो ऐसे करके वो क्या हो जाता है? बंधता चला जाता है। उसको ये नहीं पता है, क्योंकि ये तीनों में से किसी में भी स्पिरिचुअल एजुकेशन नहीं है। न तमोगुण में तो सवाल ही नहीं है, रजोगुण में तो फिर वो भागता रहता है, दौड़ता रहता है, है ना, बंदर। मतलब तमोगुण मतलब, तमोगुण मतलब, तमोगुण मतलब आलसी, नशेड़ी। ये इसका, उसका, उसका एग्जाम्पल क्या है? जानवर में, जानवर लोग, हाँ, भालू, हाँ, तमोगुणी, वो पी के सोता रहता है, है ना, है ना।
भालू भालू भालू।
फिर रजोगुण में क्या है? भागता रहता है, दौड़ता रहता है। उसका एग्जाम्पल क्या है? बंदर, बंदर। prabhupad जी बताते हैं जो बंदर है वो एक साथ चलता है तो कूदता रहता है, और साथ में कम से कम एक दर्जन उनकी पत्नी होती है। आज समाज तो वैसा ही है, भले पत्नी एक है लेकिन मन से सबके साथ संग करता है वो। हम देखते हैं ये सब, मतलब आ, आ, अब तो स्कूल और कॉलेज में भी हो रहा है ये सब, दिखता है ये सब। आ, तो समाज जो है रजोगुण और तमोगुण से बंधा हुआ है, लेकिन वास्तविक सभ्यता क्या है? सभ्यता सतोगुण है। सतोगुण का निर्माण होना। सतोगुण में क्या होता है? आदमी समझ सकता है क्या अच्छा क्या है, बुरा क्या है, एक्शन ले सकता है, ये अच्छा काम करना है, ये बुरा काम करना है। <laughs> लेकिन ज़्यादातर संख्या आबादी जो है वो क्या है? रजोगुण और तमोगुण का है। इसलिए समाज में कोई अच्छे गुण नहीं देखने को मिलते हैं। मिलता है आपको तो बताइए। आपको लगता है मैं नेगेटिव बात कर रहा हूँ, लेकिन फैक्ट यही है, असलियत तो यही है। आप देखो कहीं पर भी जाओ, एडमिशन लेने जाओ, अपने बच्चों को पढ़ाने जाओ, या फिर कहीं कुछ काम करने जाओ, आप देखो क्या होता है। सब में ये लगाते हैं, मुझे ये करने से क्या मिलेगा, मुझे क्या फ़ायदा मिलेगा, अगर फ़ायदा है तो मुझे बताइए। तो जो जिसके पास पैसा है वो फ़ायदा के लिए पैसा दे देता है, जिसके पास पैसा नहीं है वो गाली देता है अमीर लोगों को, है ना। जब वो गरीब है वो अमीर हो जाएगा ना, तो वो भी वही करेगा। अभी वो गाली दे रहा है क्योंकि अभी वो असहाय है। यही चल रहा है समाज में। तो ये क्या है, इसका किसका प्रभाव है? गुणों का प्रभाव है। तो सतोगुण तो ठीक है, सतोगुण में यह है कि थोड़ा अच्छा गुण है, मतलब अच्छा है तीनों में से, दोनों में से तो अच्छा है, लेकिन सतोगुण का ड्रॉबैक यही है कि वो अपने आप को समझने लगता है कि मैं सबसे अच्छा हूँ, तो उसमें क्या हो जाता है, फॉल्स प्राइड, अहंकार आ जाता है और, और आसक्त हो जाता है वो, इसी चीज़ों से आसक्त है। देखो तो जैसे फिलोसोफर्स, दार्शनिक लोग, कवि लोग बहुत अच्छे अच्छे गीत लिखते हैं, और आप बात करो इनका इंटरव्यू लो, बहुत अच्छे अच्छे बातें करते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे बातें करते हैं, लेकिन ऐसे खाली कविता करने से क्या, क्या एडिशन क्या होता है समाज में? खाली कवि कविता करने से नहीं होता ना। कविता तो क्या है, कल्पना है ना। <laughs> या दार्शनिक, या फिलोसोफर्स जैसे है, वो फिलॉसफी बोलते रहते हैं, लेकिन वो फिलॉसफी से जीव को क्या लाभ है? देखो फिलोसोफर्स, नाम बताओ कोई फिलोसोफर्स का नाम बताओ। फिलोसोफर्स सोक्रेटिस, एरिस्टोटल, प्लूटो, एक ही लाइन में है, है ना। अभी बताओ, अभी का, अभी का भी बहुत, डार्विन फिलोसोफर है, है ना,
और ओसो ओसो।
हाँ, बोल सकते हैं फिलोसोफर, नया चीज़ देते जाते हैं। तो ये सब फिलोसोफर्स है। और भी जितना चिंतक लोग हैं समाज में, चिंतक, चिंता करने वाले, चिंतन करने वाले लोग होते हैं, फिलोसफी देते हैं, गांधी फिलोसफी, लेनिन्स फिलोसफी, है ना, मार्क्स, कार्ल मार्क्स का फिलोसफी, वो अपना अपना करके चले गए। कुछ थोड़ा बहुत रिवोल्यूशन हुआ रशिया में, अस्सी साल तक रहा कम्युनिस्ट सरकार, उसके बाद अभी सब धीरे धीरे पतन हो रहा है, सब ऐसे ही चल रहा है। कुछ समाज का वास्तविक भलाई नहीं हो रहा है, खाली रजोगुण में ही चले गए सब। अभी भी रजोगुण ही है, तमोगुण से थोड़ा रजोगुण में उठ गए। Let's work for the benefit of the country, country is number one, we should do some development for country. इतना करते करते आदमी मर जाता है। लेकिन भगवान क्या बोलते हैं, ऐसे भी भगवान बोल रहे हैं कि ये तो तीन गुणों का प्रभाव है। अभी देखो तीन अच्छे लोग भी हैं, ऐसा नहीं है कि आज सतोगुण में बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, जितने भी बड़े बड़े राक्षस है वो भी सतोगुण में थे, जैसे रावण है, पहले सतोगुण में थे, तभी तो उनको प्राप्त हुआ, तभी अब, अब प्राप्त होने के बाद फिर उन्होंने दुरुपयोग करना शुरू किया। ऐसा ही होता है, आप देख लो, आप देखो कोई भी सर, सरकार एक्स वाई जेड या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी एक पावर में आता है, उसके बाद उसका, उसका बिहेवियर शुरू होता है, फिर क्या करता है वो दबाना शुरू करता है। यही है, इसी को रजोगुण बोलते हैं। इसलिए राज, राज क्या बोलते हैं, राजनीति।
लेकिन असली में राजनीति ये नहीं है, जो जो चाणक्य पंडित ने बताया ना, राजनीति, राज, राजनीति का शास्त्र है, जो विदुर विदुर जी बोल के गए हैं, वो सब नहीं यहाँ पर कुछ। क्योंकि आधुनिक जो चल रहा है वो सब तीन गुणों में चल रहा है, खास करके रजोगुण और तमोगुण में चल रहा है। सतोगुण तो है ही नहीं। कैसे नहीं है आप बोलो, सतोगुण कैसे नहीं है? सतोगुण कैसे नहीं है? सतोगुण जो है शुरू होता है, सतोगुण का समय होता है चौबीस घंटे में से सतोगुण का शुरू होता है दो बजे से लेके दस बजे तक, आठ आठ प्रहर में बांटा गया है, है ना। दो से कितने बजे हो गया? तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दो बजे से लेके दस बजे तक सतोगुण होता है, दो बजे, सुबह के दो बजे से। तो ऑफिस जाने वाले लोग हैं, कितने बजे ऑफिस जाते हैं? दस बजे, दस के बाद जाते हैं। तो वो कौन से गुण हो गए? सिंपल है। और नाइट क्लब का क्या है टाइम है ना, बाद में पार्टी का टाइम क्या है, सब रात को ही बोला था, dinner time, candle light dinner, वो सब कहाँ से आता है? रात को ही होता है। तो सब समाज क्या है? इसलिए हम लोग एनकरेज करते हैं, आपके अंदर अगर कोई प्रसाद प्रोग्राम करें तो सुबह कीजिए। <laughs> कि सुबह, सुबह इसलिए क्योंकि सुबह जब आप, जब सूर्यदेव रहते हैं प्रकट, उस समय आप जब प्रसाद लेते हैं तो आपका जो पाचन है ठीक रहता है। प्रसाद रात को नहीं लेना चाहिए, इसलिए हम प्रोग्राम जल्दी करते हैं, है ना। तो लेकिन भगवान ये भी बोलते हैं कि ये जो है तीन गुणों में रहने से आदमी इसी में घूमता रहेगा। भगवान यहाँ पे बोलते हैं कि माम च यो विचारण भक्ति योगेन सेवते स गुणान समतीत्यान ब्रह्म भूयाय कल्पते। ये वाला श्लोक आपको याद करना चाहिए। भगवान ये बोलते हैं कि जो समस्त परिस्थिति में अविचल भाव से पूर्ण भक्ति से प्रवृत्त होता है वह तुरंत ही प्रकृति के गुणों को लांघ जाता है और इस प्रकार ब्रह्म के स्तर तक पहुंच जाता है। प्रकृति के गुणों को लांघ देता है कौन? जो अविचलित अनडिविएटेड डिवोशनल सर्विस करता है, इसलिए उसको बोलते हैं शुद्ध भक्ति। याद रखना आप, शुद्ध भक्ति का मतलब जो हम कर रहे हैं वो नहीं, हम जो करना चाहिए वो शुद्ध भक्ति का मतलब है किसी भी परिस्थिति में मेरा कोई भी आरती मिस नहीं होना चाहिए, किसी भी परिस्थिति में मेरा कोई भी सेवा मिस नहीं होना चाहिए, किसी भी परिस्थिति में भगवान से संबंधित कोई भी कार्य मिस नहीं हो, उसको बोलते हैं। ऐसा जो करता है तो सब गुणों को लांघ देता है, गुणों के ऊपर चला जाता है। आप देख सकते हैं prabhupad जी है, prabhupad जी ट्रैवलिंग करते थे, आप देख सकते हैं सुबह ट्रैवलिंग किया, रात को भी ट्रैवलिंग किया, फिर सुबह फिर क्लास दिया, फिर लिखते रहे, उनका कोई टाइम टेबल डिस्टर्ब नहीं होता। हमारे गुरु महाराज का भी ऐसा ही है, आप देखो कहीं पे भी ट्रैवलिंग करते रहे, उनको ऐसा कुछ नहीं लगता उनको कोई, क्योंकि वो अविचलित भक्ति करते हैं। हाँ, इसको बोलते हैं अव्यभिचारेण, अनडिविएटेड डिवोशनल सर्विस।
भगवान के अलावा और कोई वो विचार नहीं आता है उनके में, भगवान के सेवा के सिवाय कुछ नहीं आता है उनके विचार में। तो ऐसा कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ये मुश्किल है, ऐसे बहुत लोग कर रहे हैं, कर सकते हैं, मुश्किल नहीं है। अगर मुश्किल होता तो भगवान नहीं बोलते, बहुत से लोग कर रहे हैं, तो ये कर, कर सकते हैं। तो हमें उस इस लेवल पे जाना चाहिए। इसलिए मैंने ये लिया कि अभी हम प्रकृति के तीन गुणों में पहले समझे कि तीन गुण क्या है, उसके बाद हम अपने आप को एसेस करें कि हम कौन से लेवल पर हैं और कितना हमें इम्प्रूवमेंट लाना चाहिए। इसके लिए मैंने कुछ गुण है हमारे, उसका मैंने स-, बताया था, यहाँ पर कुछ प्रिंट आउट लिए थे मैंने, तो ये आप पढ़ना पहले। आ, श्लोक संख्या आठ से लेके बारह, श्लोक संख्या आठ से लेके बारह या आप पढ़ना, ठीक है, पढ़ के फिर आप करना, नहीं तो क्या होगा, सब अंदाजे से तुक्का मारते हैं सब। अध्याय तेरह श्लोक संख्या आठ से बारह, याद रखना, आपको अध्याय तेरह ही पढ़ना है, श्लोक संख्या आठ से बारह पढ़िए और फिर अगले बार हम चर्चा करेंगे कि ये कौन से अच्छे गुण हैं जो हमें आने चाहिए, है ना। तो अगले बार हम चर्चा करेंगे इसका, ठीक है। hare krishna. तो प्रकृति के तीन गुणों में से सबसे अच्छा है सतोगुण, लेकिन prabhupad जी बोलते हैं कि अगर कोई krishna भावना प्रैक्टिस करता है, krishna कॉन्शियसनेस, तो ये पूरे समाज में सत, सतोगुण का निर्माण हो जाएगा और सतोगुण से भी ऊपर krishna भक्ति होगा और krishna भक्ति होने से सब में अच्छे गुण आएंगे और वही करना है हमको, वही जीवन का लक्ष्य होना चाहिए, न सतोगुण न तमोगुण न रजोगुण, बट krishna कॉन्शियसनेस। krishna भगवान का भक्ति करने से अपने आप, मैंने बताया था, कौन बोलेंगे ये वाला श्लोक, यस अस्ति भक्ति भगवती अकिंचन सर्वे गुणस्तत्र। इतना सुंदर श्लोक है, आपको क्लिक नहीं होता, आपको क्या बोलते हैं उसको, अपील नहीं होता है, इतना सुंदर श्लोक है। वो व्यक्ति जिसके अंदर, वो व्यक्ति जो krishna भक्त है, उसके अंदर सभी सभी गुण आ जाते हैं। यस अस्ति, यस अस्ति भक्तिर भगवती जने, यस अस्ति, यहाँ लिखा भी है मैंने, है ना, वो जो, हाँ, यस अस्ति भक्तिर भगवत, भक्तिर भगवती अकिंचन सर्वै गुणस, सर्वै गुणस्तत्र, सभी गुण आ जाते हैं उसके अंदर। कौन से गुण? देवताओं के गुण आ जाते हैं। आप नहीं चाहते आपके घर देवता के गुण आ जाएंगे? देवता के, इसलिए बोलते हैं जो भगवान के भक्त होते हैं ना, जो विष्णु के भक्त है उसको देवता बोलते हैं, जो विष्णु के भक्त नहीं है उसको असुर बोलते हैं। हाँ, तो इसलिए जो भगवान विष्णु के भक्त है उसमें सब दैवी गुण अपने आप आ जाते हैं।
उसको कोई ट्रेनिंग लेने का आवश्यकता नहीं है, उसको कोई क्लासेस जाने का ज़रूरत नहीं है। Personality development, character buildup, moral classes, ये सब ज़रूरत नहीं जाने का। जो krishna भक्ति करता है उसमें अपने आप अच्छे गुण आ जाते हैं, जो देवताओं के जैसे गुण है। कौन से गुण है देवताओं के? दो गुण आप समझते हैं? अच्छे गुण कौन से अच्छे गुण है बताइए? कुछ गुण है
क्षमा धैर्य क्षमा धैर्य
हाँ? हाँ? जोर से बोलो, थोड़ा सुनाई नहीं देता।
क्षमा क्षमा धैर्य।
क्षमा धैर्य वो तो आगे आता है, पहले अमानित्व आता है। अमानित्व, अमानित्व मतलब मुझे मान की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए, सबसे पहला वो गुण आता है, सबसे पहला अमानित्व। अमानित्व, मेरा सम्मान कोई करे ऐसा विचार नहीं करना चाहिए कभी भी। आप लोग में है वो सब? मेरा सम्मान करे ऐसा लगता है ना, मुझे लाइन में क्यों खड़ा होना पड़ता है, मैं तो डिवोटी हूँ, मुझे प्रसाद के लिए लाइन में क्यों खड़ा होना पड़ता है, और वैसे भी डिवोटी भी तो मैं सीनियर डिवोटी हूँ, तो मुझे क्यों लाइन में खड़ा रहना पड़ता है, मुझे तो बुला के बिठा के एसी हॉल में प्रसाद देना चाहिए। इतना भी नहीं करते ये लोग, है कि नहीं? ऐसा आता है कि नहीं भाव? तो वो खतरनाक है। तो इसका मतलब है कि कोई हम में कोई शिक्षित ही नहीं है। ये सब, ये, ये जो लक्षण है, जो ऐसा सोचते हैं, ये लक्षण खाली असुर के ही लक्षण है, असुर के लक्षण है। ज्ञान सबसे बड़ा, एक्चुअली ज्ञान, ज्ञानी वो है जो अपने लिए कुछ भी आशा नहीं करता, अपने लिए अपना सम्मान ये सब नहीं आशा करता, वहाँ से शुरू होता है। अगर हम वैसा है तो चैतन्य महाप्रभु बोलते हैं कि वैसे ही लोग सदा निरंतर भगवान का नाम ले सकते हैं, है ना। आपने सुना होगा बहुत सारे लेक्चर, वो गुण आने चाहिए हम में। क्या बोला है? तरोर अपी नहीं, तरोर ईवा नहीं, तरोर अपी। तरोर एवा और तरोर अपी में बहुत फर्क है। तरोर मतलब पेड़, ऐसा बोल रहे चैतन्य महाप्रभु जो पेड़ से भी ज़्यादा, पेड़ के जैसा नहीं, पेड़ क्या होता है? पेड़ सहन करता है। अब आप बोलेंगे कितना सहन करूं प्रभु, कितना करूं, सब मुझे बोल के चले जाते हैं, इतना तो नहीं होता है ना, थोड़ा तो कुछ लिमिट होता है ना। तो वही है टेस्ट, जो ऐसा कर पाता है वही प्रगति करता है। और एक बात है, अगर आप ये, हम्म, नहीं कर पाएंगे, आप लोग क्यों नहीं कर पाएंगे, उसका आसान उत्तर है कि आप सब घर में रहते हैं, है ना। आपको गर्मी लग रही है तो क्या करेंगे, अरे पंखा चालू कर दिया, क्योंकि घर में रहते हैं आप।
सब फैसिलिटी है आपको चाहिए, फैसिलिटी, पैसा फेंको तमाशा देखो, पैसा फेंको, जो चाहिए पैसा से मिल जाता है। ऐसा इस, इस, इस परिस्थिति में हम लोग पले बड़े हैं। इसलिए जब हमें इच्छित चीज़ नहीं मिलता है तो हमें क्रोध आता है, और क्रोध आता है तो फिर हम फिर सब पता चल जाता है कौन भक्त है कौन नहीं है, भक्त और अभक्त सब पता चल जाता है कि मुझे क्या चाहिए, मुझे मिलना चाहिए, तो वो सब पता चल जाता है ना। जैसे भिखारी है <laughs> भिखारी तो बहुत नम्र है होता है ना, नम्र होता है ना, ऐसे करेगा, हे भगवान, भगवान आपकी रक्षा करे, भगवान आपका, भगवान आपका, अगर आपके साथ बच्चे होंगे तो बोलेंगे भगवान आपके बच्चे को सुखी रखे, आपकी पत्नी होंगे तो बोले आपका जोड़ा सलामत रहे, है ना, ऐसे सब बोलते रहते हैं। हाँ बोलते, देख के बोलते हैं, बहुत चालू लोग होते हो, है ना, वो बहुत नम्र होते हैं। लेकिन आप उनका कुछ प, प, उनको दे दो कुछ अच्छा फैसिलिटी, उसके बाद देखेंगे आप कौन नम्र है। तो वो सब आर्टिफिशियल है, कृत्रिम है। इसलिए भगवान सब जानते हैं, तो हमें देखना पड़ेगा, हमें देखना चाहिए कि हम कितने, हमारा क्या लेवल है, हम कहाँ पर है। इसलिए हम आपको एक सवाल दे रहे हैं, तेरह नंबर से, अध्याय तेरह से श्लोक संख्या आठ और बारह, आठ से लेके बारह तक आप पढ़िए, और फिर हम अगले बार कक्षा में बात करेंगे, ठीक है। srilaprabhupada की जय। कोई सवाल है तो बोलिए। तो जो, जो पुरानी सभ्यता है, असली सभ्यता जो है इसको बोलते हैं, वो सतोगुण को वैल्यू देती है, और अभी का जो सभ्यता है वो रजोगुण और तमोगुण को बढ़ावा देती है। हम देखते हैं ना, हम जब पुस्तक वितरण के लिए जाते हैं तो दरवाज़ा खुला खोलते हैं, हम खटखट करते हैं, तो कौन आता है? चड्डी बनियान में आते हैं, है ना। फिर वो बोलते हैं कि हमने गीता लाए, नहीं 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 हम नहीं छू सकते। बोले क्यों? नहाए नहीं है। तो बोले हम तो ब्राह्मण हैं। और ऐसा ही चल रहा है, है ना। इसलिए बोलता हूँ आप पुस्तक वितरण कीजिए, तब आपको पता चलेगा कि संसार को क्या आवश्यकता है, संसार किधर नीचे जा रहा है। तब आपको लगेगा कि ये सब मैं क्यों हर फ्राइडे को बोलता हूँ, सब लोग आइए, हमें क्वेश्चन पूछता हूँ, आप लोग को मंगल आरती में बोलता हूँ आने के लिए, तो वो आपके भलाई के लिए। आप ऐसा करके असली में चाहे भगवान चाहे तो तुरंत सबको बदल सकते हैं ना, तुरंत चैतन्य महाप्रभु सबको टच करते हो जाता है। ऐसे होता था पहले, चैतन्य महाप्रभु जहाँ कहीं कीर्तन करने जाते हैं वो पूरा गांव के गांव शुद्ध भक्त बन जाते हैं। चैतन्य महाप्रभु का इतना पावर है, भगवान खुद है, तो वो जो कुत्ता है उनको भी टच कर दिया, कुत्ता भी वैकुंठ चले गए, है ना। ऐसा कर सकते चैतन्य महाप्रभु कर ही रहे थे, लेकिन उन्होंने हमको मौका दिया है, समझ रहे ना। भगवान चाहते हैं कि आप खुद कैसे, खुद कैसे कर सकते हैं, खुद करके दिखाइए आप। ऐसे तो कुछ लोग होते हैं जिसको आप आर्टिफिशियली कुछ पैसा दे के करोड़ रुपए दे दिया तो उसका कुछ बिजनेस सेटअप कर लिया, ऐसा लगता है, लेकिन बाद में वो वही जाने कि वो कैसे चलाता है। <laughs> ऐसे बहुत से लोग हैं, बहुत सारे दानी दाता लोग हैं जो ऐसा प्रयास करके देख लिया। कई लोग को पढ़ाया गया है आर्टिफिशियली, कई लोग को पढ़ाने का दिया गया है, लेकिन पढ़ने के बाद, धन कमाने के बाद वो क्या करते हैं आप देखिए, पूरा संसार में इसका पूरा वो, अ, दिया हुआ है सब लोग कैसे, उसमें कैसा गुण आता है एक्चुअली में, क्योंकि भगवान का गुण नहीं आ पाता है, इसलिए भौतिक गुण में ही वो रहते हैं, और भौतिक गुण होने से समाज का कोई अच्छा नहीं कर सकते वो लोग। समाज का अच्छा करना है तो आप भगवान का जो उपदेश है उसको रोज सुनिए। कौन रामायण पढ़ रहा है? रामायण पढ़िए आप, बालकांड, अयोध्या कांड, किष्किंधा कांड, ये सब पढ़िए पूरा। तो आपको पढ़ने से क्या होगा, आपका हृदय जो है उसके अंदर धीरे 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 करके आपको लगेगा कि यस, ये भगवान जो बोल रहा है वो हमारे लिए है। इसलिए मैं बार बार आपको बोलता हूँ कि पढ़िए। जो नहीं पढ़ रहा है वो सब बेकार के लोग हैं, सब बता रहा हूँ मैं। आप नहीं पढ़ेंगे तो आपका जीवन बे-, बर्बाद हो रहा है। अब आप बोलेंगे नहीं मेरे पास बहुत सारा काम है, ये है वो है, नहीं पढ़ पा रहा, फिर वही बात है, रुचि नहीं है आपका। रुचि पैदा करो, इधर आओ। रुचि हुआ होता है कि नहीं रुचि? यमुनाचार्य बोलते हैं, यद अवधि मम चित्त krishna पदारविंदे नव नव रास। भगवान ऐसा ब-, अ, यमुनाचार्य जो है, एक पह-, पहले राजा थे यमुनाचार्य, यमुनाचार्य राजा थे, बाद में कौन है यमुनाचार्य, अ, जो यमुनाचार्य, अ, हम्म, अपने रामानुजाचार्य को गुरु हुए हुए बाद में यमुनाचार्य। वो ऐसा बोल रहे हैं कि जैसे जैसे मैं भगवान का सेवा करते हैं, हर रोज मुझे नया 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 आनंद प्राप्त होता है। नया नया आनंद प्राप्त होने से क्या होता है कि जो भौतिक चीज़ है, भौतिक सुख जो हम समझते हैं, उसमें मेरा टेस्ट खत्म होता जा रहा है। अगर आपका ऐसा हो रहा है, that is means you are progressing, है ना। भागवतम में एक श्लोक है, मैंने बताया था, कौन सा कल मैंने भेजा था आपको पब्लिश करने के लिए, eleven to forty two. Bhagavat krishna भक्ति ऐसा है कि अगर krishna भक्ति करते रहें तो धीरे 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 आपको सेटिस्फैक्शन मिलेगा। जैसे कि आप खाना खाते हैं ना, खाना खाए तो आपको पेट भरता है, तुष्टि होता है, संतुष्टि होता है और आपको पूरा बॉडी में एनर्जी मिलता है। ठीक उसी तरह से krishna भक्ति करने से आपको क्या होगा? भगवान का भक्ति मिलेगा, भगवान का प्रेम मिलेगा और अन्यवत अन्य जो चीज़ है, दूसरे चीज़ है, वो वो चीज़ आपसे दूर भागते जाएंगे। This is power of devotion. इसलिए कृपा करके krishna भक्ति से जुड़िए और आपका जीवन सफल कीजिए। hare krishna. हम्म, बोलिए प्रश्न।